आया है किसका? क्विज का। पहला प्रश्न आपके सामने आता हुआ फर्स्ट। उपरोक्त में से कौन सा कारक एक समष्टि की वृद्धि के लिए उत्तरदायी है? कौन से वो कारक है जो समष्टि की वृद्धि से संबंधित है? समष्टि की वृद्धि से कौन से कारक संबंधित थे? जन्म दर संबंधित है, मृत्यु दर संबंधित है, आप्रवासन संबंधित है या उपरोक्त सभी संबंधित है? कौन है समष्टि की वृद्धि से संबंधित? यहां धनात्मक ऋणात्मक की बात नहीं कर रहे हैं, यहां समष्टि की वृद्धि किससे रिलेटेड है वो बात पूछिए। चलिए जी, दूसरा प्रश्न, किस परिस्थिति में समष्टि की वृद्धि कम हो जाएगी? कौन सी परिस्थिति में समष्टि की वृद्धि कम हो जाएगी? जब जन्म दर मृत्यु दर से ज्यादा हो जाएगा, जब आप्रवासन उत्प्रवासन से ज्यादा हो जाएगा, जब मृत्यु दर जन्म दर से ज्यादा हो जाएगी, कोई नहीं। सोच समझकर आराम से ऑप्शन पढ़िए और देखकर मुझे बताएं कि एक समष्टि की वृद्धि ऋणात्मक हो गई है यानी कम हो गई है, कब होएगा? कर लिया? आइए चेक कर लेते हैं बेटा। यहां पर पहला प्रश्न था बच्चे हमारा कि कौन से वो कारक हैं जो एक समष्टि की वृद्धि से संबंधित है। मैंने बोला था चार, जन्म दर भी है, मृत्यु दर भी है, आप्रवासन भी है और उत्प्रवासन भी है। नहीं दे रखा क्योंकि चौथे ऑप्शन में उपरोक्त सभी दे रखा है, तो आंसर is fourth, उपरोक्त सभी। दूसरा, किस परिस्थिति में समष्टि की वृद्धि कम हो जाएगी? कम कब होएगी? जो ऋणात्मक कारक ज्यादा हो जाएंगे। ऋणात्मक देखो, जन्म दर अगर मृत्यु दर से ज्यादा हो जाएगा, अरे जन्म ज्यादा हो रही है मृत्यु कम हो रही है तो बढ़ेगी क्या जनसंख्या? नहीं। बढ़ेगी कि कम, बढ़ेगी कि कम हो जाएगी? बढ़ेगी। आप्रवासन उत्प्रवासन से ज्यादा हो जाएगा, इस जगह पर ज्यादा लोग आएंगे, कम निकलेंगे, ज्यादा लोग आते जा रहे आते जा रहे, तो जनसंख्या तो बढ़ेगी। ये तो पूछ रहा है कम कब होएगी। मृत्यु दर जन्म दर से ज्यादा हो जाएगा। यस, मृत्यु ज्यादा हो रही है, जन्म कम हो रहा है, लोग मरते जा रहे हैं, तो उस समष्टि की वृद्धि कम हो जाएगी। Correct answer is third. ये था बेटा जी आज का क्विज।